बगहा के मेहूरा गाउं में आपसी रंजिश में दो पक्षों की बीच जम कर मार पीठ होई जिसमें दो महिला समेथ तीन लोग गमी रुप से घाय लोग है घाय लोग का इलाज अनुमंडली अस्पताल में चल रहा है वहीं इस घटना में पुलिस नेक को गिरफतार किया है पर दो पक्षों के बीच जम कर मार पीठ होई और जिसमें दो महिला समेथ तीन लोग गम भेरुप से घाय लोग है यह आपसी रंजिश का मामला है पहले से दो पक्षों के बीच बाद चलता रहा था जिसके बाद कहा सुनी काफी बढ़ गई और मामला इतना बिगड़ गय कि जम कर दोनों पक्षों में मार पीठ होई और इस मामले में दो महिलाएं घायल होई है जिनका इलाज चलता रहा है अलाकि इस घटना में पोलिस ने एक को गिरफतार जरूर किया है और इस जाधा जानकारी के लिए बगहा से राकेश जूड़ चुके हैं फ्लैंग पर रा जुड़ चानिक कोशच कर रहे है नाकेश कर आकर विवाद की बात को लेकर लेकर जुड़े ब्यावी आदमी था सोरावी कर बाबाल कर रहा था तो मुमुमौस में गिपतार भी कर लिया है लेकिन इस मामले में एक की गिरफतारी हुई है जिस की पिटाई की गई है जिस की पिटाई हुई है उस पक्ष में हुई है गिरफतारी अपस में रिष्टदार है और पडोसी बताई जा रहे हैं आपस में रिष्टदार है और पडोसी बताई जा रहे हैं जो बता कई हुआ था जिसको लेकर मार्ड पिटार हुए जिसके बाद जो दूसरा पक्स था काफी ज्यादा बीफर उठा और कहा सुनी हो गई, कहा सुनी इतनी बढ़ गई कि मार्पिट तक पहुच गई और मार्पिट में दो महिलाएं समेत एक व्यक्ति भी घायल हुआ है जिसके बाद पोलिस ने एक व्यक्ति को गिरफतार किया है